देश के एसेट्स में OBC की कितनी हिस्सेदारी है, दलितों की कितनी हिस्सेदारी है, आदिवासियों की कितनी हिस्सेदारी है, इस कमरे में दलित कितने हैं?
और मैं आज तेलंगाना की जनता को कहना चाहता हूं, आप भारतीय जनता पार्टी को आशीर्वाद दीजिए, भाजपा की सरकार बनाइए, भाजपा का अगला तेलंगाना का मुख्यमंत्री बैकवर्ड कास्ट से होगा, ये हमने तय किया है।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों कर्नाटक चुनाव तो आपको याद ही होगा। वहाँ Congress ने जब बजरंग दल को बैन करने की बात की थी तो भाजपा की तरफ से इस बजरंग दल को बैन करने की बात को किस तरीके से लिया गया था। धर्म की राजनीति अपनाकर बजरंग बली के नाम पर चुनाव लड़ा गया था और इस बात पर उन्हें बुरी तरह हार भी मिली थी। और अभी जैसे चुनाव का माहौल है मध्य प्रदेश में, राजस्थान में, लेकिन अभी-अभी भाजपा की तरफ से, Amit Shah की तरफ से बयान आया हुआ है जो कि जाति जनगणना का विरोध करते आई थी। लेकिन अब Amit Shah ने ये बयान दिया है कि तेलंगाना में अगर उनकी सरकार बनती है तो वहाँ का जो मुख्यमंत्री होगा वो OBC का होगा। तो इस तरीके से आप देख लीजिए कि सरकार अपनी पार्टी को सत्ता में ना लाने के लिए कुछ भी कर सकती है, कहीं भी पलटी मार सकती है। और इसी के ऊपर अभी राजीव रंजन जो रिपोर्टर है न्यूज़ 24 के, वो इस बात को किस तरीके से समझाते हैं, ये पूरी रिपोर्टिंग उन्होंने की है। तो चलिए सुनते हैं।
शुरुआत राजीव मैं आपसे ही करूंगा और ये कह सकते हैं कि राजीव, देश की सियासत से जाति जाति नहीं है, वो अब भी बरकरार है। और कल ये साबित हो गया जब गृह मंत्री Amit Shah तेलंगाना में जाकर एक बड़ा वादा करते हैं कि अगर उनकी सरकार बनी तो मुख्यमंत्री OBC होगा। तो राजीव, क्या ये माने कि जिस पिच पे विपक्ष 2024 का ये मुकाबला खेलना चाह रहा था, उस पे खेलने को BJP को मजबूर कर दिया है? अब ये जो जाति को लेकर सियासत हो रही है, क्या मायने हैं इसके और क्या नफा नुकसान 2024 को देखकर, आपका विश्लेषण?
देखिए रवि, हर राजनीतिक दल के लिए, खासकर राष्ट्रीय पार्टी के लिए, अलग अलग राज्यों के लिए, अलग अलग क्षेत्र के लिए अलग उसकी रणनीति होती है, चुनावी रणनीति। और Amit Shah का जो बयान है कि तेलंगाना में OBC का सीएम बनाया जाएगा, इसके पीछे वजह क्या है ये सोचना पड़ेगा। बात यह है कि उत्तर भारत के नेता जब जातिगत जनगणना की बात करते हैं, जब जाति की बात करते हैं, तब भारतीय जनता पार्टी के नेता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री Amit Shah सहित BJP अध्यक्ष जेपी नड्डा कहते हैं कि ये सनातन या धर्म या मेजोरिटी को जातियों में जात पात की बात करते हैं। Congress पार्टी तो पहले नारा देती थी जात पर न पात पर मोहर लगेगी हाथ पर, और अब ये जाति की बात कर रहे हैं, जाति में लोगों को बांटना चाहते हैं। वही BJP के प्रमुख चेहरे और गृह मंत्री Amit Shah जब तेलंगाना जाते हैं तो OBC मुख्यमंत्री बनाने की बात उन्होंने की क्यों और क्यों करते हैं, इसकी वजह जानने के लिए आपको तेलंगाना का जो तिकड़म है और तेलंगाना की जो जमीनी हकीकत है उसको जानना बहुत जरूरी होगा। दरअसल क्या हुआ, पिछले तीन चार महीने पहले तक, चार महीने पहले तक अगर आप देखें तो तेलंगाना में बीआरएस को चुनौती देने वाली प्रमुख विपक्षी पार्टी भारतीय जनता पार्टी थी। चार पांच महीने से परिस्थितियां इतनी तेजी से तेलंगाना में बदली कि जो स्थान भारतीय जनता पार्टी का था वो स्थान Congress पार्टी ने बहुत तेजी से हथिया लिया और उसकी वजह दो तीन है। उसकी एक वजह यह है कि BJP के तेलंगाना के प्रदेश अध्यक्ष जो बंदी संजय थे वो OBC से OBC से आते हैं और वो लगातार 2018 के विधानसभा चुनाव के बाद जब भारतीय जनता पार्टी को विधानसभा में सिर्फ एक सीटें मिली थी, बंदी संजय को जब प्रदेश BJP का अध्यक्ष बनाया तो उन्होंने केसीआर के खिलाफ इतना आक्रामक रवैया अपनाया और कि उसका अगर आप देखें तो हैदराबाद का जो ग्रेटर म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन का इलेक्शन हुआ, डेढ़ सौ के करीब सीटों में अड़तालीस सीटें भारतीय जनता पार्टी जीत करके सबको चौंका दिया था। आपको मालूम है म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के उस चुनाव में योगी आदित्यनाथ को वहां भेजा गया था, उन्होंने रैलियां वहां पर की थी और बंदी संजय ने एक OBC और एक हिंदुत्व, इन दोनों का कॉकटेल का इस्तेमाल कर BJP को बहुत मजबूत स्थिति में पहुंचा दिया था। बंदी संजय ने प्रदेश BJP अध्यक्ष रहते हुए वहां पर एक बहुत बड़ी पदयात्रा की थी और जिसमें साठ विधानसभा क्षेत्रों को कवर किया था। यह सब भारतीय जनता पार्टी को बीआरएस के मुकाबले खड़ा कर रहा था और केसीआर पर लगातार बंदी संजय ने प्रदेश अध्यक्ष रहते हुए वहां पर हमला किया। लेकिन हुआ यह कि जुलाई में बंदी संजय को कार्यकाल पूरा होने से पहले भारतीय जनता पार्टी के आलाकमान ने पद से हटा दिया और उनकी जगह किशन रेड्डी जो केंद्रीय मंत्री हैं उनको प्रदेश का BJP का अध्यक्ष बना दिया। और उसके बाद उसके बाद ये ये मैसेज गया कि कहीं ना कहीं BJP और केसीआर यानी बीआरएस, इनमें कोई ना कोई आ, इसमें कोई ना कोई साठगांठ है, कोई ना कोई बात है और इसको लेकर के Congress जो है आक्रामक हुई। आपको मालूम है इस इलेक्शन में Congress जो है एक शादी के गठबंधन टाइप का निमंत्रण कार्ड कर रही है कि बीआरएस BJP और एआईएमआईएम एक ही एक ही उसमें मिले हुए हैं। और सबसे बड़ी बात क्या हुई कि जब प्रधानमंत्री ने तेलंगाना में रैली की तो उन्होंने जाते ही कह दिया केसीआर तो एनडीए में आना चाहते हैं, हमने लेने से मना कर दिया। तो ये जो तीन चार महीने का घटनाक्रम हुआ उससे बीआरएस को काफी जो है झटका लगा, जो वो तेलंगाना में जितनी मजबूत थी, और Congress ने इसी को एक मुद्दा बना करके अपनी बहुत पैठ मजबूत पिछले तीन चार महीनों में की। और मैं ये भी कहूंगा कि वो दूसरे स्थान पर आने में कामयाब हो चुकी है आज की तारीख में। अब भारतीय जनता पार्टी के सामने चुनाव के वक्त ये एक बहुत बड़ी चुनौती थी और इसीलिए चूंकि वहां OBC की जनसंख्या सत्तावन फीसदी है और केसीआर खुद OBC कम्युनिटी से नहीं आते हैं, तो वहां पर सत्तावन फीसदी कम्युनिटी OBCs हैं। और बार बार BJP कह रही है कि Congress पार्टी और केसीआर ये परिवारवादी पार्टियां हैं, कि केसीआर अपने बेटे को मुख्यमंत्री बनाने के लिए परेशान है, सोनिया गांधी rahul gandhi को प्रधानमंत्री बनाने के लिए परेशान है। इसलिए BJP का अगर की सरकार बनी तो यहाँ की जो सबसे ज्यादा पॉपुलेशन है OBC, उससे तो एक तो बंदी संजय के हटाए जाने का जो, जो आप कह दीजिए कि जो भरपाई है वो दूसरे बंदी संजय को चुनाव में उतार भी दिया गया। तो ये मैसेज देने के लिए कि OBC कम्युनिटी जो पहले जिस तरीके से केसीआर के खिलाफ आक्रामक थी, BJP वही आक्रामक रुख अख्तियार किए हुए है। मुझे लगता है कि Amit Shah ने ये बयान दिया है। लेकिन एक तरफ उत्तर भारत में आप जाति की राजनीति करने वालों को ललकारते हैं और दूसरी तरफ खुद ही जाति का कार्ड खेलते हैं, यही राजनीति है। और दूसरी बात यह है कि उत्तर भारत में धर्म का कार्ड ज्यादा चलता है, दक्षिण भारत में आज भी हालांकि सबसे ज्यादा मंदिर उधर ही है और सबसे ज्यादा पूजा पाठ उधर ही है, लेकिन दक्षिण भारत में भी अभी जाति का कार्ड धर्म के कार्ड से ऊपर।
तो दोस्तों, जैसा कि आपने अभी राजीव रंजन जी की बातें सुनी कि Amit Shah का जो बयान आया है वो क्यों आया होगा, लेकिन आपको क्या लगता है, जैसे भाजपा धर्म की राजनीति करके चुनाव लड़ती है, पहले भी उन्होंने ऐसा किया, कर्नाटक चुनाव थे जो, और वहां उनको हार हासिल हुई, और अभी जो फ्री की रेवड़ियों की बात हो रही है, कुछ ना कुछ नई घोषणाएं इसलिए कर रहे हैं ताकि किसी ना किसी तरीके से लोगों के मन में हमारे लिए छवि अच्छी बने और हम इस जीत को हासिल करें, सत्ता में आए। लेकिन क्या BJP को अभी भी इतना कुछ करने के बाद भी ऐसा लग रहा है कि हो सकता है कि उनकी इस बार भी हार हो जाए, तो वो आगे और नए पैतरे क्या अपनाए, तो वो इस तरह से अब वो जाति का नाम लेके चुनाव लड़ना चाहती है। तो आप इस मुद्दे पर और इस बात पर क्या कहना चाहते हैं? आपको क्या लगता है कि Amit Shah ने ये बयान क्यों दिया होगा? क्या भाजपा को हार से डर लग रहा है? क्या भाजपा को ये लग रहा है कि वो अब हारने ही वाली है, अब उसका पत्ता साफ होने वाला है, तो इसलिए वो इस तरीके से ये बातें कह रहे हैं? आगे चलते चलते और पता नहीं क्या क्या कहने को सुनने को मिलेगा। तो दोस्तों, आप इस पर क्या कहते हैं, अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। Thank you. फिर मिलेंगे इसी तरह की नेक्स्ट वीडियो में।